साथियों नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं और अपनी पढ़ाई को निरंतर आप लोग जारी रख पा रहे हैं। देखिएगा एक बार पुनः स्वागत आप सभी का आपके अपने इस परिवार में, नेवरी परिवार। और स्वागत करने के लिए तैयार हमेशा की तरह आपका होस्ट, आपका दोस्त vijendra singh newari। आइएगा प्रारंभ करते हैं आज के सेशन को कि रक्त बहा श्रृंगार करूं, खामोश यहां तलवार नहीं, ये धरती है महाराणा की, हार यहां स्वीकार नहीं, कतई स्वीकार नहीं। द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, अरे तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए, फेंक जहां तक भाला जाए। बफरिंग हो सकती है, आपको लग सकता है मौसम चूंकि आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि सेशन की शुरुआत के अंदर ही बफरिंग हो रही है। कोई बात नहीं, थोड़ी देर क्लास चलेगी, थोड़ी देर तो अपने आप सेट बैठ जाएगी। एक बार सभी को नमस्कार, राम राम, और अपन सेशन को प्रारंभ करते हैं। देखिएगा क्लास जो है रिकॉर्ड भी हो रही है साथ साथ में, अगर ज्यादा डिस्टर्ब होगा सेशन तो मैं लाइव को बंद करके और बाद में रिकॉर्ड क्लास डाल दूंगा, तो कोई चिंता ना करें आप, कहीं कोई आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आप डटे रहें, थमे रहें और अपन सेशन को प्रारंभ कर देते हैं। पहली पहली बात है, पहला पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या आता है देखिएगा। पहला प्रश्न आपके सामने, चूंकि आप देख पा रहे हैं अपन क्या पढ़ रहे हैं, rajasthan gk का खजाना, rajasthan gk का खजाना वाली जो सीरीज है इसको लेकर के अपन लोग बातचीत करने वाले हैं और इसको लेकर के अपन पढ़ने वाले हैं। आइएगा, हाँ, टोंक की धरती से प्रणाम सर। काल कठे गया मजो कोने आयो, कोई बात नहीं, काल कठे गया बिन छोड़ो, आज मजो ले क्लास में। अगर नेटवर्क प्रॉब्लम थोड़ा सही होती थोड़ी देर में तो अपन कर देंगे, अन्यथा रिकॉर्ड क्लोज क्लास आपको मिल जाएगी। देखिएगा पहला पहला प्रश्न आपके सामने आता है स्क्रीन पे, क्या आता है कि भारत के संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा बनाने की मांग ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने, गौर करना मेरी बात, यहां पे यहां कहा क्या जा रहा है कि भारत के संविधान निर्माण के लिए, सुनना, ये एक संविधान सभा बनाने की जो मांग है इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार कब स्वीकार किया, ये बात कर रहे हैं। यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार कब स्वीकार किया। अगर मैं बात करता हूं और आपसे पूछा जाए सीधा सीधा, भाई प्रथम बार की बात करते हैं, सबसे पहले अठारह सौ पिचानवे ईस्वी में, अठारह सौ पिचानवे ईस्वी में अगर आपसे कहा जाए तो बाल गंगाधर तिलक ने मांग की थी। सबसे पहले पहले अपन बात कर रहे हैं अठारह सौ पिचानवे ईस्वी, सबसे पहले मांग किसने की? बाल गंगाधर तिलक ने संविधान सभा की मांग की। प्रश्न फिर बन रहा है, बाल गंगाधर तिलक ने संविधान सभा की मांग कब की? संविधान सभा की मांग जो है ये सबसे पहले कब की? अठारह सौ पिचानवे। इसके बाद फिर बात करते हैं तो आपको ध्यान रहे 1922 में, 1922 में गांधी जी ने भी कहा, गांधी जी ने कहा कि भारत का एक संविधान होना चाहिए और संविधान का निर्माण संविधान सभा के द्वारा होना चाहिए। और ये जो संविधान सभा है ये भारत के लोगों द्वारा ही क्या होनी चाहिए, बनी हुई होनी चाहिए। तो यहां पे नंबर दूसरी बात आ गई 1922। इसके बाद में आप बात करते हैं तो आप कहेंगे सर 1928 में, 1928 में नेहरू समिति के, नेहरू जो समिति थी उसने भी संविधान सभा की मांग को स्वीकारा। और उसके बाद अपन बात करते हैं तो 1934 में, 1934 में एम एन राय, बोले तो आप कह सकते हैं मानवेंद्र नाथ राय। एम एन राय का मतलब आप क्या समझेंगे, मानवेंद्र नाथ राय। देखिएगा एक बात बता दूं मैं एक मिनट के लिए। हाँ जी, तो देखिएगा अपन बात कर रहे थे कि भारत के संविधान निर्माण के लिए क्या एक संविधान सभा बनाने की अपन मांग कर रहे थे, और ये मांग की जाती है सबसे पहले बाल गंगाधर तिलक, उसके बाद में गांधी जी, फिर आते हैं नेहरू समिति, फिर आता है एम एन राय। तो यहां बात आ रही कांग्रेस ने पहली बार कब, तो आपका उत्तर आएगा 1935। और कुछ एक बुक आपको 1934 भी देंगे। और अंततः आप जानते हैं एक बात कि संविधान जो सभा है ये कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव के अनुसार बनती है, यानी कैबिनेट जो मिशन था इस मिशन की योजना के अनुसार संविधान सभा के लिए क्या होते हैं, चुनाव होते हैं। और अंततः आप जानते हैं दो सौ बानवे सदस्य कैबिनेट मिशन ने सुझाए, ये प्रांतों से होंगे, चार सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से होंगे और तिरानवे सदस्य क्या होंगे, ये आपके होंगे देशी रियासतों से मनोनीत सदस्य होंगे। और कुल मिला के ये पूरा का पूरा एक प्रोजेक्ट बना कितने सदस्यों का, तीन सौ नवासी सदस्यों का। तो इसका राइट आंसर आ गया 1935। अगला सेकंड नंबर का प्रश्न आपके सामने क्या आता है, यह आता है कि सन 1938 में यह किसने कहा कि स्वतंत्र भारत के संविधान का निर्माण चुनी हुई संविधान सभा द्वारा किया जाएगा और उसमें कोई भी बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा। सामान्य बात है, यानी यह कथन 1938 में यह कहा जाता है कि स्वतंत्र भारत के संविधान का जो निर्माण है यह चुनी हुई संविधान सभा द्वारा किया जाएगा और उसमें कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा। यह बात किसके द्वारा कही जाती है, तो आपका उत्तर बनेगा पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा यह बात कही जाती है। किसके द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? अगर आपसे पूछा जाता है कि संविधान सभा की पहली बैठक कब होती है, आप कहेंगे सर 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, कतई नहीं, 13 दिसंबर 1946। और इस दिन क्या रखा जाता है, तो याद रखिएगा इस दिन रखा जाता है उद्देश्य प्रस्ताव। उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया जाता है। याद रखना एक बात, उद्देश्य प्रस्ताव पेश कब किया जाता है, आपका उत्तर बनेगा उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया जाता है किसके द्वारा, तो आप कहेंगे जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। यह पेश किया जाता है 13 दिसंबर उन्नीस को। और यह उद्देश्य प्रस्ताव आगे चल के पास होता है कब? 22 जनवरी उन्नीस को। यानी रखा कब गया? आप कहेंगे 13 दिसंबर 1946 को। और बात आती है कि पास कब होता है, आपका उत्तर आएगा 22 जनवरी उन्नीस को यह उद्देश्य प्रस्ताव जो है ये पास होता है। और यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर के क्या बन जाता है? आप कहेंगे आगे चलकर के यही उद्देश्य प्रस्ताव फिर प्रस्तावना बन जाता है। अब सुनिएगा, आगे कह रहे हैं कि 11 दिसंबर 1946 को क्या होता है, यहां पे आप कहेंगे कि इसमें संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। संविधान सभा का क्या चुन लिया जाता है? तो आप कहेंगे स्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। फिर आपके मन में प्रश्न बनेगा स्थायी अध्यक्ष ये किसे चुना जाता है? आप कहेंगे स्थायी अध्यक्ष चुना जाता है राजेंद्र प्रसाद को। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना जाता है राजेंद्र प्रसाद को। बात आती है 9 दिसंबर 1946, ये पहली पहली बैठक होती है और इस दिन संविधान सभा का अपन कहें अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? आपका उत्तर क्या बनेगा कमेंट करके भी बताइएगा। अस्थायी जो अध्यक्ष है ये बनाया जाता है सच्चिदानंद सिन्हा को। अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया जाता? तो याद रखिएगा सच्चिदानंद सिन्हा को। आपके मन में एक बात तो आ रही होगी, बात ये आ रही होगी सर राजस्थान अध्ययन चल रहा है और राजस्थान अध्ययन चलते चलते ये भारत के प्रश्न कहां से आ रहे हैं? देखिएगा राजस्थान अध्ययन में ही इसी लेसन में अपन ये देखने वाले हैं कि संविधान निर्माण में राजस्थान की क्या भूमिका रही है, राजस्थान से कौन-कौन मेंबर गए हैं, और उनसे पहले ये प्रश्न भी आपके पार्ट में दिए हुए हैं तो ये भी अपन कर लेते हैं। क्योंकि पेपर में राजस्थान gk ही है, लेकिन राजस्थान gk के अलावा एसएसटी सब्जेक्ट के अंदर ये चीजें आपके काम में आ जानी है। चलें आगे चलते हैं, और एसएसटी में नहीं तो और कहीं काम आ जानी है। चलें चलते हैं। यहां पहली पहली स्थायी अध्यक्ष की बात रखना, और अगर आपसे पूछा जाता है कि संविधान सभा के पहले पहले उपाध्यक्ष कौन थे, आपका उत्तर आएगा एच सी मुखर्जी। संविधान सभा के पहले पहले उपाध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा एच सी मुखर्जी, ये संविधान सभा के पहले पहले उपाध्यक्ष थे। चलें आगे चलते हैं। आगे देखिएगा जैसे प्रश्न बना अपना, क्या उद्देश्य प्रस्ताव कब पारित किया गया था? देखिएगा यहां पे लिखना था उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया था या पेश किया गया था। अगर पेश करने की बात आती है तो आपका उत्तर आएगा 13 दिसंबर 1946 को। और बात आती है कि इसे पारित कब किया जाता है यानी पास कब किया जाता है, 22 जनवरी उन्नीस को। आगे बात आती है संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष ये किसे बनाया गया था? स्थायी अध्यक्ष की बात कर रहे हैं। महात्मा गांधी का संविधान सभा से कोई लेना देना ही नहीं था, जबकि अपन सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करते हैं। ये संविधान सभा के दौरान जब समितियां बनाई जाती हैं तो उनमें विभिन्न तरह की जो समितियां थी उन समितियों के अध्यक्ष हुआ करते थे। इसके बाद बात आती है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो स्थायी अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया जाता है। जबकि सच्चिदानंद सिन्हा ये क्या बनते हैं? तो आपका उत्तर आएगा सच्चिदानंद सिन्हा ये अस्थायी अध्यक्ष बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? अस्थायी अध्यक्ष बन जाते हैं। कौन? सच्चिदानंद सिन्हा। चले आगे चलते हैं। एक बार सेशन को लाइक कर दें और लाइक करने के साथ साथ आप क्या कर दें, शेयर भी कर दें। संविधान सभा ने संविधान को कब स्वीकार किया, यह प्रश्न बन रहा है, सुनिएगा। संविधान सभा ने संविधान को कब स्वीकार किया? अब स्वीकार करने की बात आती है, क्या 25 जनवरी 1950 को? 25 के जगह अगर मैं 24 लिख देता हूं, 24 तारीख को याद रखिएगा दो तीन बातें। एक तो आप कहेंगे राष्ट्रगान कब स्वीकार किया जाता है? 24 जनवरी 1950 को। राष्ट्रगान के साथ आप कहेंगे कि राष्ट्रगीत कब स्वीकार किया जाता है? 24 जनवरी 1950 को। और राष्ट्रगीत के साथ अगर आप कहें कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति भारत के पहले पहले कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे, ये भी कब? 24 जनवरी 1950 को। अगर बात आती है राष्ट्र ध्वज की तो याद रखिएगा 22 जुलाई 1947 को। राष्ट्र ध्वज की बात आ जाए सीधा सीधा तो आपका उत्तर क्या आएगा? राष्ट्र ध्वज को स्वीकार किया जाता है 22 जुलाई 1947 को। कब स्वीकार किया जाता है? 22 जुलाई 1947। बात आ रही है संविधान को कब स्वीकार किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। यहां पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं होता है। यहां पे संविधान क्या होता है? तो आप कहेंगे संविधान अधिनियमित होता है, अधिनियमित इस दिन किया जाता है। बात करें आत्मार्पित किया जाता है और आत्मार्पित के बाद आप कहेंगे संविधान को अंगीकृत कर लिया जाता है। अधिनियमित, आत्मार्पित, अंगीकृत यह कब किया जाता है? अब हम कहेंगे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लेकिन संविधान है यह पूर्ण रूप से कब? तो आपका उत्तर आएगा संविधान सभा ने संविधान को कब स्वीकार किया। तो आपका उत्तर यहां बन जाना है यह स्वीकार कब करेगी संविधान सभा? संविधान सभा स्वीकार कब करेगी? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, फटाफट कमेंट करके बताइएगा कब स्वीकार करेगी। हाँ भाई चलें आगे, बताइएगा फटाफट। क्या 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया या 26 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को? तो आपका उत्तर बनेगा यह स्वीकार किया जाता है, अंगीकृत किया जाता है, अधिनियमित किया जाता है, आत्मार्पित किया जाता है कब? तो आपका उत्तर बनेगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और आप कहें कि लागू कब होता है, पूर्ण रूप से लागू कब होता है? तो आपका उत्तर क्या बनेगा सर? पूर्ण रूप से लागू यह होता है 26 जनवरी 1950 को। कब लागू होता है? 26 जनवरी 1950 को। एक बात और याद रखिएगा, अंतिम जो बैठक है यह कब होती है? आपका उत्तर बनेगा 24 जनवरी को होती है। अंतिम बैठक भी 24 जनवरी को होती है, 24 जनवरी 1950 को। और इसी दिन संविधान सभा को क्या कर दिया जाता है? भंग कर दिया जाता है। और जो विधायिका के रूप में जो पूरी की पूरी प्रक्रिया चल रही थी वो चलती रहती है।
नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आता है, भारत का संविधान ये कब लागू किया गया? तो सीधा प्रश्न है सर, सी और डी दोनों ही है, एक अपन हटाई देते हैं। भारत का संविधान लागू कब किया जाता है? 26 जनवरी 1950 को। प्रश्न आ रहा है, सुनिएगा, संविधान सभा ने एक प्रारूप समिति बनाई जिसका अध्यक्ष किसे बनाया गया था? संविधान सभा ने एक प्रारूप समिति बनाई और इस प्रारूप समिति का जो अध्यक्ष है ये किसे बनाया गया था? ये प्रश्न अगर आपसे पूछ ले तो आप क्या बताएंगे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को बनाया गया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया, सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया या पंडित जवाहरलाल नेहरू को बनाया जाता है। तो आप जानते हैं सीधा सीधा ड्राफ्टिंग कमेटी, प्रारूप समिति, इसके अध्यक्ष पद पर कौन रहते हैं? आपका उत्तर आएगा सर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं, भीमराव अंबेडकर रहते हैं। राजेंद्र प्रसाद की बात आती है, सीधे सीधे से एक प्रश्न बनेंगे, प्रक्रिया नियम समिति ये किसके अध्यक्षता में बनती है? आपका उत्तर बनेगा प्रक्रिया नियम समिति, इसमें आ जाएंगे राजेंद्र प्रसाद। आगे फिर प्रश्न बनेगा संचालन समिति, कौन सी समिति की बात हो रही है? संचालन समिति, तो यहां भी राजेंद्र प्रसाद आएगा। इसके बाद प्रश्न बनेगा झंडा समिति, यानी झंडा जो समिति है जिसे आप कह सकते हैं यानी तदर्थ रूप से झंडा समिति, इसके अध्यक्ष भी कौन थे? ये भी राजेंद्र प्रसाद थे। बात आती है देसी रियासत समझौता समिति, देसी रियासत समझौता समिति, इसके अध्यक्ष भी कौन बनते हैं? देसी रियासत समझौता समिति, तो आपका उत्तर बनेगा ये अध्यक्ष भी कौन बनते हैं सर? ये भी राजेंद्र प्रसाद बनते हैं। अगर आप सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करना चाहते हैं, याद रखिएगा प्रांतीय संविधान समिति, कौन सी समिति? तो आपका उत्तर आएगा प्रांतीय संविधान समिति, इसके अध्यक्ष कौन बनते हैं? तो आप कहेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल बनते हैं। आपसे कहा जाए मूल अधिकार समिति, मूल अधिकार व अल्पसंख्यक समिति, अल्पसंख्यक समिति, इसके अध्यक्ष भी कौन बनते हैं? तो याद रखिएगा यह भी सरदार वल्लभ भाई पटेल बनते हैं। जबकि बात आती है मूल अधिकार के लिए जो उप समिति बनी, मूल अधिकार इसको लेकर के क्या बनती है? उप समिति बनती है। और इस उप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा जेबी कृपलानी। इसके समिति के अध्यक्ष कौन? उप समिति के जेबी कृपलानी। जबकि अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक उप समिति बनती है, अल्पसंख्यक उप समिति, और ये जो अल्पसंख्यक उप समिति बनी इसके उपाध्यक्ष जो थे, सॉरी उप समिति के जो अध्यक्ष थे ये थे एच सी मुखर्जी। कौन थे? H C Mukherjee. एक बात और बनती है कि जवाहरलाल नेहरू का संबंध किससे आता है? सुनिएगा, सीधा सीधा प्रश्न बनेगा, संघ शक्ति समिति, संघ शक्ति समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे सर। इसके बाद दूसरा बन रहा है कि संघ संविधान समिति, संघ संविधान समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। इसके बाद प्रश्न बनेगा राज्य समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो भी आपका उत्तर बनेगा जवाहरलाल नेहरू थे। चलें आगे, चलते हैं आगे। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, इसका राइट आंसर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आ जाएगा। इसमें अध्यक्ष के अतिरिक्त सदस्य कितने थे? तो आप जानते हैं एक प्लस में छह, यानी एक तो अध्यक्ष हो गए और छह क्या हो गए? सदस्य हो गए। किसमें? प्रारूप समिति या फिर ड्राफ्टिंग कमेटी में। प्रश्न आता है संविधान सभा के सदस्य जो राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे, गलत युगम को चुनना है। यानी संविधान जो सभा अपनी थी उस संविधान सभा में भाई राजस्थान से डायरेक्ट भी बहुत सारे लोग संविधान सभा में प्रतिनिधित्व कर रहे थे और कुछ एक लोग ऐसे थे जो राजस्थान के अंदर प्रशासनिक अधिकारियों के पद पे तैनात थे और वो भी फिर संविधान सभा के अंदर अपनी सेवाएं दे रहे थे। याद रखिएगा, सीधा प्रश्न, सर वीटी कृष्णमाचारी ये जयपुर रियासत की तरफ से प्रशासनिक अधिकारी थे और ये संविधान सभा में काम कर रहे थे। बात आती है सी एस वेंकटाचारी, ये जोधपुर से थे और संविधान सभा में काम कर रहे थे। सरदार के एम पन्नीकर की बात आती है, ये बीकानेर रियासत से थे, रियासत में प्रशासनिक अधिकारी और संविधान सभा के अंदर भी थे। बात आती सर टी विजय राघवाचार्य, ये कोटा में थे क्या? नहीं सर, इनका उत्तर आ जाएगा ये उदयपुर के अंदर क्या थे? तो आप कहेंगे प्रशासनिक अधिकारी थे। नंबर एक वीटी कृष्णमाचारी, जयपुर याद रखिएगा। आगे बात आ रही है सी एस वेंकटाचार्य, जोधपुर याद रखना है। बात सरदार के एम पन्नीकर की आ रही है, आप कहेंगे बीकानेर, और अंत में आ रहा है सर टी विजय राघवाचार्य, तो आपका उत्तर क्या आएगा? कोटा। कोटा नहीं रे, क्या आएगा? उदयपुर आएगा। क्या आएगा? उदयपुर। चलें आगे, चलते हैं। एक बार सेशन को लाइक कर दें, लाइक करने के साथ साथ शेयर कर दें, और पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को क्या कर लें, सब्सक्राइब भी कर लें। चलें आगे, चलें। अगला प्रश्न आपके सामने आता है। प्रश्न क्या आता है अगला? अगला देखिएगा, मैं कुछ एक चीज लाया हूं आपके लिए। संविधान सभा के सदस्य जो राजस्थान के निवासी थे, सुनिएगा। नंबर एक, कहां कहां से थे यह भी आपको ध्यान रखना। जैसे मुकुट बिहारी लाल भार्गव, ये कहां से थे? ये अजमेर मेरवाड़ा से इन्होंने प्रतिनिधित्व किया, संविधान सभा में थे राजस्थान से, ठीक है, लेकिन कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? अजमेर मेरवाड़ा से। आगे बात आती है माणिक्यलाल वर्मा, सामान्य सी बात उदयपुर से थे, कोई विशेष याद नहीं करना। जय नारायण व्यास की बात आती है सर, जोधपुर कहेंगे। बलवंत सिंह मेहता उदयपुर प्रजामंडल पढ़ते हैं, उदयपुर याद रहेगा। ये नाम याद कर लेना, ना याद रहे, अभ्यास में नहीं हो आपके। यानी रामचंद्र उपाध्याय, इन्होंने प्रतिनिधित्व कहां से किया? अलवर से किया। बात आती है दलेल सिंह, इन्होंने प्रतिनिधित्व कहां से किया? आप कहेंगे कोटा से किया।
बात आती है गोकुल लाल असावा, ये कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? शाहपुरा भीलवाड़ा से। इसके बाद जैसे ही आगे चलते हैं अपन तो अपने पास आते हैं और आएंगे। जसवंत सिंह कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? तो आपका उत्तर आएगा ये बीकानेर से प्रतिनिधित्व कर रहे थे। जसवंत सिंह बीकानेर, ये भरतपुर मत कर देना, कहीं जसवंत सिंह करते ही भरतपुर कर दो। जसवंत सिंह कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? बीकानेर से। राज बहादुर कहां से कर रहे थे? भरतपुर से। हीरालाल शास्त्री का प्रतिनिधित्व कहां से था? जयपुर से। और सरदार सिंह जो थे ये आपके खेतड़ी झुंझुनू से थे। सरदार सिंह का संबंध कहां से था? तो आपका उत्तर आएगा खेतड़ी झुंझुनू। याद रहेगी इतनी चीजें, ठीक है। अब बात आती है संविधान सभा के सदस्य जो राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे। एक बार फिर इनको रिपीट करवा देता हूं मैं ऊपर वालों को, ध्यान से देखते चलना। मुकुट बिहारी लाल भार्गव कहां से? अजमेर मेरवाड़ा, याद रहेगा। माणिक्य लाल वर्मा कहां से? उदयपुर से, याद रहेगा। बलवंत सिंह मेहता कहां से? उदयपुर से, याद रहेगा। जयनारायण व्यास कहां से? जोधपुर से। रामचंद्र उपाध्याय कहां से? अलवर से। आगे बात आ रही दलेल सिंह कहां से? तो आप कहेंगे कोटा से। आगे बात आ रही है गोकुल लाल असावा कहां से? शाहपुरा भीलवाड़ा से। जसवंत सिंह ये बीकानेर से है। आगे बात आ रही राज बहादुर ये भरतपुर से है। फिर आ रहे हीरालाल शास्त्री जयपुर से। और सरदार सिंह का संबंध कहां से आता है? तो आप कहेंगे खेतड़ी झुंझुनू से आता है। कहां से? खेतड़ी झुंझुनू। अब सुनिएगा, अब बात आ रही है कि राजस्थान की रियासतों में चार बंदे ऐसे थे जो यहां प्रशासनिक अधिकारी थे। क्या थे? प्रशासनिक अधिकारी थे और साथ साथ वो संविधान सभा के अंदर भी थे। कौन कौन है चार बंदे सुनिएगा। नंबर एक पे अगर बात करना चाहें अपन, सर वीटी कृष्णमाचारी, ये जयपुर के अंदर प्रशासनिक अधिकारी थे। सी एस वेंकटाचारी की बात आती है, ये जोधपुर के अंदर थे। सरदार के एम पन्नीकर की बात आती है, ये बीकानेर के अंदर थे। और सर टी विजय राघवाचार्य की बात आती है, अभी अपन बात करके आए थे, ये कोटा में नहीं थे, कहां थे? उदयपुर के अंदर। ये चार बंदे थे अलग से, सर वीटी कृष्णमाचारी जयपुर से, बात आती सी एस वेंकटाचारी जोधपुर, बात आ रही सरदार के एम पन्नीकर बीकानेर और सर टी विजय राघवाचार्य उदयपुर। एक बात और बता दूं, ये तो 11 प्लस में 4 हो गए 15, और ये बात कक्षा 7 के राजस्थान अध्ययन में दी हुई। कई बुक्स में आपको अलग अलग आंकड़े मिलेंगे, लेकिन ये मैं बता देता हूं। अब यहां सुनिएगा एक बड़ी काम की बात, इनके अतिरिक्त और कौन कौन थे जो राजस्थान मूल के प्रवासी थे, लेकिन उसके बावजूद वो संविधान सभा में थे, वो एक अलग बात है। ये अलग अलग जगह से क्या कर रहे थे, प्रतिनिधित्व कर रहे थे। नंबर एक सुनिएगा, एक नंबर पे बात आती है कि कौन थे राजस्थान से प्रभुदयाल हिम्मत सिंह का, ये पश्चिम बंगाल से, यानी राजस्थान के एक व्यक्ति थे जिनका नाम था प्रभुदयाल और हिम्मत सिंह। ये कहां से थे? तो आपका उत्तर आएगा ये पश्चिम बंगाल से थे। बात आती है बनारसी दास झुंझुनूवाला, ये कहां से थे? ये बिहार से प्रतिनिधित्व संविधान सभा में कर रहे थे। एक थे पद्मत सिंघानिया, ये कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? ये उत्तर प्रदेश से।
बात आ रही प्रभु दयाल हिम्मत सिंह का कहां से? आप कहेंगे पश्चिम बंगाल से। थे राजस्थान के ही मूल निवासी, लेकिन ये राजस्थान से प्रतिनिधित्व नहीं करके ये अन्य किसी राज्य से प्रतिनिधित्व कर रहे थे। जैसे प्रभुदयाल हिम्मत सिंह ये पश्चिम बंगाल से, बात आ रही बनारसी दास झुंझुनवाला ये बिहार से, एक ही नाम रहे, पद्म सिंघानिया ये उत्तर प्रदेश से। अब एक बड़ी काम की बात और बता देता हूं जो शायद अपन इग्नोर कर जाते हैं, लेकिन है बड़ी काम की। क्या है सर? संविधान सभा ने जब भी संविधान के बारे में सारी चीजें कर ली, तय कर ली, तो संविधान लिखा भी गया होगा कहीं ना कहीं, संविधान के पृष्ठ भी होंगे, और उन पृष्ठ में याद रखिएगा, यानी जो मूल प्रति है संविधान की, उसमें 22 चित्र हैं जो भारत की इतिहास, परंपरा और संस्कृति को दर्शाते हैं। इन 22 चित्रों का निर्माण किसके द्वारा किया गया? आप कहेंगे नंदलाल बोस के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं। इंपॉर्टेंट क्यों है सर? क्योंकि पेपर में आएगी, छपेगी, मतलब छपेगी, याद कर लेना, नंदलाल बोस। अब बात आती है इसके अलावा की बात आती है तो याद रखना राजस्थान के चित्रकार जिन्हें अपन ब्लू पोट्री के रूप में जानते हैं, कृपाल सिंह शेखावत। ब्लू पोट्री का संबंध किससे? आप कहेंगे कृपाल सिंह शेखावत से, और कृपाल सिंह शेखावत ने भी इसके अंदर अपना योगदान दिया। प्रश्न बनेगा कि राजस्थान के कौन से चित्रकार के द्वारा चित्रित पृष्ठ ये संविधान की मूल प्रति में है, तो आपका उत्तर बनेगा कृपाल सिंह शेखावत। कौन है? कृपाल सिंह शेखावत। चलें आगे चलते हैं। अब आगे जैसे ही बात बनती है वैसे बनती है कि कौन कौन थे, अभी अपन बात कर रहे थे पूरे के पूरे 11 प्लस में 4 जो मेंबर हैं इनको अपन एक एक करके अभी देखने वाले हैं। देख लें एक बार फटाफट फटाफट, बाकी फिर अपन इनकी डिटेल में प्रश्न और वो भी करने वाले हैं, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी। अब देखिएगा एक एक सदस्य, हालांकि इनके बारे में जानकारियां हैं और जानकारियां बड़ी काम की। जैसे अभी कल सेकंड ग्रेड का पेपर हुआ और वहां पूछा गया मोतीलाल तेजावत का संबंध कहां से? अब कोल्यारी ग्राम से। जब भी जब जनजातीय आंदोलन की चर्चा होती है तो अपन बात करते हैं कि गुरु गोविंद का संबंध कहां से है, गोविंद गिरी का, तो अपन कहते हैं बेड़सा गांव से। तो वहां कई बार स्टूडेंट पढ़ते टाइम ये सोचता है सर ऐसे प्रश्न थोड़ी आते हैं, आ गया प्रश्न। अब वहां पे ऑप्शन तो कई सारे दे रखे थे, तो यहां याद रखिएगा मुकुट बिहारी लाल भार्गव। एक एक चीज काम की। जन्म कब हुआ? 1903 में। ये कहां से संबंधित है सर? उदयपुर से। लेकिन मजे की बात सुनना, इन्होंने संविधान सभा में प्रतिनिधित्व कहां से किया? तो आपका उत्तर आएगा अजमेर मेरवाड़ा प्रांत से। नंबर एक बात, जन्म कहां हुआ? उदयपुर में। संविधान सभा में प्रतिनिधित्व कहां से कर रहे हैं? अजमेर मेरवाड़ा से कर रहे हैं, ये आपको बात याद रखनी। और व्यक्तिगत सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में जेल भी गए और 3 बार अजमेर निर्वाचन क्षेत्र से ये लोकसभा के सदस्य भी रहे। जन्म उदयपुर रियासत में, प्रतिनिधित्व अजमेर मेरवाड़ा का किया संविधान सभा में भी, और लोकसभा सदस्य भी 3 बार रहे अजमेर मेरवाड़ा से। आगे फिर बात आती है दूसरे मेंबर, तो आप कहेंगे सर माणिक्य लाल वर्मा। और माणिक्य लाल वर्मा के बारे में काम काम की बातें इसमें दे दी गई। जन्म कब होता है? तो आप कहेंगे सर जन्म होता है अठारह सौ सत्तानवे के अंदर।
बात आती है जन्म हुआ कहां? बिजोलिया भीलवाड़ा में। इसके बाद प्रश्न बनेगा, अड़तीस में प्रजामंडल पर लगी रोक को हटाने के लिए सत्याग्रह आंदोलन कर का अजमेर में संचालन किया। एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात, अब हम जब प्रजामंडल पढ़ते हैं तो जानते हैं 1938 में मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना होती है। स्थापना करने में गठनकर्ता की भूमिका में कौन रहते हैं? माणिक्यलाल वर्मा। प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? बलवंत मेहता। लेकिन माणिक्यलाल वर्मा के बारे में आप एक बात और जान लें, जब मेवाड़ में प्रजामंडल पर बेल लगा दिया गया तब इन्होंने उसकी गतिविधियों का संचालन कहां से किया? अजमेर से। और अजमेर से करते हुए उन्होंने एक किताब भी लिखी थी कि वर्तमान के अंदर मेवाड़ का प्रशासन कैसा है, क्या है। आगे सुनिएगा। और मेवाड़ प्रजामंडल के पहले अधिवेशन की इन्होंने क्या की? अध्यक्षता। अधिवेशन की अध्यक्षता करना अलग बात है और प्रजामंडल जब बना था उस टाइम अध्यक्ष कौन था ये अलग बात है। प्रजामंडल बना उस टाइम अध्यक्ष कौन था तो याद रख लीजिएगा बलवंत मेहता। आगे बात आ रही, वर्मा जी ने गीत लिखा था पंछीड़ा, पीड़ितों का पंछीड़ा किसका है? विजय सिंह पथिक का। और पंछीड़ा किसका है? आप कहेंगे माणिक्यलाल वर्मा का। एक बात और याद रखिएगा, ये राजस्थान खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष रहे उन्नीस में, यह भी काम की बात। और उदयपुर से इन्होंने प्रतिनिधित्व किया कहां पे? संविधान सभा के अंदर। नेक्स्ट बात आती है अपनी जय नारायण व्यास को लेकर के। आप जानते हैं जय नारायण व्यास से संबंधित क्या क्या बात है? भाई ये भी संविधान सभा में मेंबर तो थे, बिल्कुल थे सर। तो संविधान सभा में जब मेंबर थे तो आपको एक बात याद रख लेनी है, इनका जन्म कहां पे होता है सर? ये जोधपुर में। कब होता है? अठारह सौ निन्यानवे। उन्नीस सौ सत्ताईस में तरुण राजस्थान के प्रधान संपादक रहे थे और 1936 में अखंड भारत के प्रकाशक रहे थे। अखंड भारत के प्रकाशक 1936 में और 1927 में तरुण राजस्थान के संपादक। इक्यावन से लेकर छप्पन तक राजस्थान के दो बार मुख्यमंत्री। दो बार का मतलब याद रखिएगा एक बात पक्की, मनोनीत भी और निर्वाचित भी। राजस्थान के वो मुख्यमंत्री जो मनोनीत भी रहे और निर्वाचित भी रहे। राजस्थान के तीन मुख्यमंत्री मनोनीत रहे, जैसे कि कौन कौन है कमेंट करके बताइएगा। एक नाम मैं बता देता हूं हीरालाल शास्त्री, दूसरा मैं बता देता हूं कौन जयनारायण व्यास, तीसरा आप बताइएगा। और उसके बाद में निर्वाचित मुख्यमंत्री पहले पहले कौन बने थे? टीकाराम पालीवाल। और टीकाराम पालीवाल क्यों बने इसके पीछे की कहानी भी आपको पता होगी। जय नारायण व्यास पहला चुनाव हार गए थे, उसके बाद उपचुनाव में जीतते हैं और बाद में मुख्यमंत्री बन जाते हैं। एक बात और याद रखिएगा, यानी हालांकि किताबें इनकी पढ़ी चुके हैं अपन, कौन कौन सी किताबें इनकी हैं बताओ, चलिएगा फिर नहीं बताओ तो। बलवंत सिंह मेहता याद रखिएगा, बलवंत सिंह मेहता आते ही आपको याद रखना, ये कहां से संबंधित सर? उदयपुर से। उदयपुर में ही इनका जन्म हुआ और उदयपुर से ही ये कहां जाते हैं? आप कहेंगे उदयपुर से ही संविधान सभा में जाते हैं। संविधान सभा के सदस्य के रूप में इन्होंने मूल संविधान पर हस्ताक्षर किया और ऐसा करने वाले ये पहले राजस्थानी थे। अगर बात करते हैं सामान्य तौर पे तो नेहरू जी ने किया था, लेकिन राजस्थानी के तौर पे बात करें तो पहले राजस्थानी कौन थे? आपका उत्तर बनेगा पहले राजस्थानी बलवंत मेहता थे। एक बात और याद रखिएगा, वनवासी छात्रावास की स्थापना भी इनके द्वारा की जाती है। वनवासी छात्रावास की स्थापना किसके द्वारा की गई? बलवंत सिंह मेहता के द्वारा। जन्म कहां? उदयपुर में होता है, उदयपुर से ही किया जाते हैं, संविधान सभा में जाते हैं। और एक विशेष बात है, मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले राजस्थानी कौन? बलवंत सिंह मेहता। आगे फिर बात आती है सर रामचंद्र उपाध्याय, ये कहां से संविधान में जाते हैं? तो आपको पता है रामचंद्र उपाध्याय हैं, ये अलवर रियासत से संविधान में जाते हैं। यानी संविधान सभा में अलवर रियासत से कौन जाते हैं? तो आपका उत्तर आएगा रामचंद्र उपाध्याय। एक बात और याद रखिएगा, दलेल सिंह, दलेल सिंह ये कोटा के थे। दलेल सिंह कहां के थे? कोटा के थे। और कोटा महाराव भीम सिंह के निजी सचिव थे। दो बातें याद करनी है, इन्होंने भी संविधान की प्रति पर हस्ताक्षर किए। मेन बात आपको याद रखनी है, दलेल सिंह कोटा से प्रतिनिधित्व कर रहे थे, जबकि बात रामचंद्र उपाध्याय की आ रही है, ये कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? ये आपका अलवर से। इसके बाद बात आती है गोकुललाल असावा। याद रखना भाई, असावा का नाम आते ही तो शाहपुरा भीलवाड़ा जान जाते हैं। गोकुललाल असावा ये कहां से संबंधित है? आपका उत्तर आएगा सर शाहपुरा से। शाहपुरा बोले तो भीलवाड़ा। और इन्होंने संविधान सभा में प्रतिनिधित्व ये भी कहां से किया? तो आप कहेंगे शाहपुरा भीलवाड़ा से। किसकी बात हो रही है? गोकुललाल असावा की बात हो रही है। एक बात और याद रख लेना, इन्हें जेल में भी जाना पड़ा था, लेकिन कोई खास नहीं। जसवंत सिंह, अभी मैं कह रहा था जसवंत सिंह नाम आते ही आप भरतपुर मत कर देना, हो सकता है नाम सेट है, आप याद रखें संविधान के निर्माण में बीकानेर भी प्रत्यक्ष तौर पर भागीदार रहा है और ठाकुर जसवंत सिंह संविधान सभा के सदस्य थे। मतलब क्या समझेंगे, जसवंत सिंह ने कहां से प्रतिनिधित्व किया? आपका उत्तर बनेगा बीकानेर से। और राज्यसभा के सदस्य भी ये मनोनीत होते हैं। कौन? तो आप कहेंगे जसवंत सिंह। और शार्दुल सिंह के टाइम में प्रधानमंत्री भी रहते हैं। आगे फिर कौन आते हैं सर संविधान सभा में? एक आते हैं राय बहादुर। राय बहादुर की बात आए तो आप कहेंगे भरतपुर। भरतपुर से संबंधित आते हैं कौन? राय बहादुर। बेगार प्रथा का भरतपुर रियासत में विरोध करने वाला बंदा कौन था? तो आप कहेंगे सर राय बहादुर था। क्या केंद्रीय मंत्रिमंडल में भी रहते हैं? बिल्कुल ऐसे कथन दिए जाते हैं और ये इंपॉर्टेंट लगा देता हूं मैं। राज बहादुर, आप कहेंगे सर कहां रिलेट हो गया? राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, कर लो बात, आ जाएगा प्रश्न तो। और मुख्य इसलिए है कि संविधान सभा में राजस्थान से जो लोग हैं उनमें गिने चुने नाम है, याद कर लेना इनको। ये कहां से? भरतपुर से। बेगार प्रथा का विरोध किया, पेशे से वकील, कोई बात नहीं। ये केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्री रहे और नेपाल में भारत के राजदूत के रूप में इन्होंने कार्य किया। किन्होंने? राज बहादुर ने। इसके बाद में फिर एक नाम और आता है, हीरालाल शास्त्री। जितनी बातें बता दो उतनी कम है, इसके बारे में पढ़ भी चुके हैं।
पहली पहली बात, जयपुर के जोबनेर में जन्म, ठीक बात है। अर्जुन लाल सेठी के संपर्क में आए, इसके बाद में राजकीय सेवा से त्याग पत्र दे दिया, बोले नौकरी नहीं करनी। सेठी जी तो खुद कहते थे कि अगर सेठी नौकरी करेगा तो अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन निकालेगा। इसके बाद में बात आती है, इन्होंने मेन जो काम आप कहेंगे, वनस्थली ग्राम में जीवन कुटीर नामक संस्था की इन्होंने स्थापना की। और मेन बात याद रखिएगा, जयपुर प्रजामंडल से जुड़े रहे, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद के प्रधानमंत्री रहे और राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री बने। राजस्थान के पहले पहले मुख्यमंत्री, निर्वाचित सरकार में नहीं, मनोनीत कौन थे? हीरालाल शास्त्री थे। आगे फिर बात आती है, आप कहेंगे सरदार सिंह। सरदार सिंह की बात आती है, ये कहां से थे? ये खेतड़ी के राजा सरदार सिंह थे। मेन बात याद रखिएगा, खेतड़ी से थे। ये उन्नीस सौ बावन से छप्पन के बीच में राज्यसभा के सदस्य रहते हैं और सन अट्ठावन से इकसठ के बीच में ये भारत ने इनको लाओस में राजदूत बनाकर भेजा और पिचासी में इनका निधन हो गया। ये भी संविधान सभा में थे। सरदार सिंह का प्रतिनिधित्व कहां से था? आपका उत्तर आएगा झुंझुनू से। सर वीटी कृष्णमाचारी, आपको बताया मूलतः एक तमिलनाडु के थे। अब ये नीचे वाले जो नाम पढ़ेंगे ना, ये तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल। अपन बात कर रहे थे चार हैं जो राजस्थान में प्रशासनिक अधिकारी लेकिन संविधान सभा में प्रतिनिधित्व। नंबर एक पे बात आ रही कृष्णमाचारी, ये मूल रूप से कहां से थे? तमिलनाडु, लेकिन जयपुर रियासत के दीवान थे और डीपी खेतान के निधन के बाद में ये प्रारूप समिति में भी जाते हैं और उन्नीस सौ इकसठ में राज्यसभा के लिए भी चुन लिए जाते हैं। मेन बात आपको याद रखनी है, इनका संविधान सभा में प्रतिनिधित्व था। सी एस वेंकटाचारी, ये है कृष्णमाचारी और ये है वेंकटाचारी। मैं बात कर रहा था राजस्थान के तीन सीएम मनोनीत रहे। नंबर एक पे हीरालाल शास्त्री, नंबर दो पे आते हैं जयनारायण व्यास और तीन नंबर पे आप कौन कर रहे हैं? वेंकटाचार्य। एक बात याद कर लेना, सी एस वेंकटाचारी कर्नाटक के रहने वाले थे, प्रशासनिक अधिकारी थे। और कहां थे प्रशासनिक अधिकारी का आपका उत्तर आएगा जोधपुर में। और इनको जोधपुर में प्रशासनिक अधिकारी रहे और उसके बाद में ये जयपुर के अंदर भी प्रशासनिक अधिकारी रहे और 6 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 25 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन तक ये राजस्थान के मुख्यमंत्री भी रहे। राजस्थान के मुख्यमंत्री भी रहते हैं कौन? वेंकटाचार्य। आगे बात आती है सर और कौन कौन थे, तो ये आगे सरदार सिंह वेंकटाचार्य, ठीक है। सरदार के एम पन्नीकर, ये मूलतः कहां से थे? सर ये केरल से थे। मूलतः कहां से थे पन्नीकर? तो आपका उत्तर आएगा ये केरल राज्य के निवासी थे। बात कर रहे हैं कि कहां के प्रधानमंत्री बनते हैं बाद में, ये बीकानेर के प्रधानमंत्री बनते हैं और उन्नीस सौ सैंतालीस में बीकानेर राज्य के प्रतिनिधि के रूप में संविधान सभा के सदस्य बनते हैं और भारत के स्वतंत्र होने पर उन्हें चीन, मिस्र और फ्रांस का राजदूत भी बनाया जाता है। कोई खास बात नहीं।
लास्ट नाम याद कर लो, ये राजस्थान के नहीं है, लेकिन राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे, फिर ये वहां पर क्या करते हैं, प्रतिनिधित्व करते हैं। ठीक है, चलें आगे चलते हैं। तो ये बात याद रखिएगा सर टी विजय राघवाचार्य ये मूल रूप से कहां के थे? तो आपका उत्तर आएगा तमिलनाडु के थे। और बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान इन्होंने अपने राजस्व मंत्री डॉक्टर मोहन सिंह मेहता को कहां भेजा था? बिजोलिया। और आप जानते हैं इन्हीं के प्रयासों से फिर लास्ट में क्या होता है, आंदोलन जो था ये चौवालीस वर्षों से लंबा चला आ रहा आंदोलन, ये उन्नीस सौ इकतालीस में क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अब बात आती है मुकुट बिहारी लाल भार्गव का जन्म कब हुआ? अभी अभी बता के आया था मैं। मुकुट बिहारी लाल भार्गव कहां से प्रतिनिधित्व कर रहे थे? आप कहेंगे सर ये अजमेर मेरवाड़ा से प्रतिनिधित्व कर रहे थे और 1903 में इनका क्या होता है, जन्म होता है। क्या ये अजमेर से लोकसभा सदस्य भी रहे? जी हां बिल्कुल, अजमेर से लोकसभा सदस्य भी रहे थे। इसके बाद फिर प्रश्न आता है कि पंछीड़ा गीत किसने लिखा? सर अब तो कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पंछीड़ा गीत किसने लिखा? तो आप कहेंगे माणिक्यलाल वर्मा ने। पीड़ितों का पंछीड़ा आपको बताया था अभी, ये किसके द्वारा लिखा जाता है? तो आप कहेंगे पीड़ितों का पंछीड़ा विजय सिंह पथिक। पोपाबाई की पोल किसके द्वारा लिखी जाती है? सर व्यास के द्वारा। मारवाड़ की अवस्था किसके द्वारा लिखी जाती है? तो भी आप कहेंगे व्यास के द्वारा। अर्जुन लाल सेठी ने क्या लिखा था? कमेंट करके भी के भी बताइएगा। आगे फिर चलते हैं, आगे प्रश्न आता है, क्या आएगा? प्रश्न आ रहा है कि संयुक्त राजस्थान का प्रधानमंत्री ये किसे बनाया जाता है? यानी एकीकरण के जब चरण चलते हैं तो तीसरा चरण चलता है। भाई आप जानते हैं एक लाइन आपको याद करवाई हुई है, सो गो माही, सो गो माही, यानी पहले चरण में शोभाराम कुमार, दूसरे चरण में गोकुललाल असावा, तीसरे चरण में माणिक्यलाल वर्मा और चौथे में हीरालाल शास्त्री। और आप जानते हैं तीसरे चरण का नाम ही क्या आता है, संयुक्त राजस्थान। और संयुक्त राजस्थान के समय मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री उस टाइम पद का नाम था, ये कौन बनते हैं? तो आपका उत्तर आएगा माणिक्यलाल वर्मा। चलें आगे चलते हैं। प्रश्न आता है कि जय नारायण व्यास तरुण राजस्थान के प्रधान संपादक कब रहे? अब प्रश्न ऐसी लैंग्वेज में आ जाए तो कैसे करोगे? सर कर देंगे 1927 में रहे थे। कब रहे? 1927 के अंदर थे। कहां से? तो आप कहेंगे जोधपुर से। कहां से थे? जोधपुर से ही प्रतिनिधित्व ये कर रहे थे। 1936 में अखंड भारत के प्रकाशक कौन रहते हैं? याद रखिएगा 1936 में अखंड भारत के जो प्रकाशक हैं ये जय नारायण व्यास रहते हैं। कौन रहते हैं? जय नारायण व्यास। फिर प्रश्न आ रहा अपना, उदयपुर में स्थित वनवासी छात्रावास की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? तो अभी भी बता के आया था मैं कि बलवंत सिंह जो मेहता है इनके द्वारा उदयपुर में क्या की जाती है? तो आप कहेंगे छात्रावास की स्थापना की जाती है। कौन सा छात्रावास? तो याद रखिएगा वनवासी छात्रावास। छोटे छोटे प्रश्न है, अपन फटाफट कर लेंगे क्योंकि डिटेल अपन कर चुके हैं। संविधान सभा के सदस्य के रूप में मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले राजस्थानी कौन थे? तो आपका उत्तर बनेगा पहले पहले राजस्थानी जिन्होंने मूल संविधान पर हस्ताक्षर किए ये कौन थे? तो आपका उत्तर अभी पीछे बात करके आया था मैं, बलवंत सिंह मेहता। कौन थे? बलवंत सिंह मेहता।
आगे प्रश्न आता है, रामचंद्र उपाध्याय का संबंध किस रियासत से था? बताइएगा, पीछे ही बताया अभी कहां से था, तो आप कहेंगे सर ये अलवर से था। कहां से था? अलवर से। चलें आगे चलते हैं। प्रश्न आता है आपके सामने कि दलेल सिंह का जन्म, ये कोटा से थे ना दलेल सिंह, 1909 में इनका जन्म हुआ था और कोटा महाराव के निजी सचिव भी हुआ करते थे दलेल सिंह। और बात करेंगे इन्होंने 46 से लेकर 50 तक क्या करते हैं, ये संविधान सभा में कार्य करते हैं। आगे बात आती है गोकुललाल असावा का संबंध कहां से आता है? गोकुललाल असावा सर ये शाहपुरा भीलवाड़ा से, और ये भीलवाड़ा से इन्होंने क्या किया, प्रतिनिधित्व किया, कहां पे, संविधान सभा के अंदर। आगे फिर प्रश्न बना, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के प्रधानमंत्री और राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने? अब ये लाइन आते ही आप घबरा गए, घबराना नहीं है, इस लाइन को छोड़ो, ये देखो राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री कौन बने, तो पहले पहले मुख्यमंत्री राजस्थान के कौन थे? हीरालाल शास्त्री थे। कौन थे? हीरालाल शास्त्री। अगला प्रश्न आता है, सरदार सिंह जिनको उन्नीस सौ अट्ठावन से लेके इकसठ के बीच में भारत ने लाओस में राजदूत बनाकर भेजा, इनका संबंध कहां से? ये खेतड़ी से थे, और खेतड़ी बोले तो झुंझुनू से, खेतड़ी बोले तो झुंझुनू। याद रहेगा इतना? रहेगा सर, क्यों नहीं रहेगा। निम्नलिखित में से असंगत है, बताइए फिर क्या असंगत है इसमें। नंबर एक पे आ रहा है बलवंत सिंह मेहता, ये कहां से थे? उदयपुर से थे, प्रतिनिधित्व कर रहे थे। आगे बात आती रामचंद्र उपाध्याय, ये अलवर से प्रतिनिधित्व कर रहे थे। दलेल सिंह ये शाहपुरा से कर रहे थे। जसवंत सिंह बीकानेर से कर रहे थे। सर गलत तो होगा ना? अरे बताया ना, दलेल सिंह शाहपुरा से प्रतिनिधित्व नहीं कर रहे थे, तो सर कहां से कर रहे थे? कोटा से प्रतिनिधित्व कर रहे थे। आगे आता है सत्य कथन कौन सा है? एक नंबर पे आ रहा है कि मुकुट बिहारी लाल भार्गव का जन्म उदयपुर रियासत में हुआ, बिल्कुल सही बात। अब देखने में लगता है कि इन्होंने प्रतिनिधित्व तो अजमेर से किया, बिल्कुल, जन्म उदयपुर में हुआ, व्यक्तिगत सत्याग्रह, भारत छोड़ो आंदोलन में जेल गए, संविधान सभा में अजमेर मेरवाड़ा प्रांत का प्रतिनिधित्व किया और तीन बार अजमेर से लोकसभा सदस्य भी रहे। यानी सारे के सारे ही सत्य हैं, सारे के सारे कथन। कथनों की सत्यता को जांचिए और असत्य कथन की पहचान कीजिए। अठारह सौ सत्तानवे बिजोलिया भीलवाड़ा में इनका जन्म होता है, सही बात अभी पढ़ के। प्रजामंडल पर लगी रोक को हटाने के लिए अजमेर में सत्याग्रह आंदोलन का संचालन करते हैं, ये भी सही बात। फिर उन्नीस सौ तिरसठ में राजस्थान खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष रहते हैं, ये भी सही है, लेकिन अजमेर से संविधान सभा में नहीं जाते। अजमेर से नहीं जाकर के ये कहां से जाते हैं, तो याद रखिएगा उदयपुर से जाते हैं। कहां से जाते हैं? उदयपुर से, ठीक है। प्रश्न आया, संविधान सभा के संविधान के कुछ पृष्ठों का कलांकन किस राजस्थानी कलाकार द्वारा किया गया है? तो ये कुंदन सिंह नहीं है, कृपाल सिंह है। कुंदन सिंह का संबंध तो किससे आता है? मीनाकारी से आता है।
प्रश्न आया, राजस्थान के वो मुख्यमंत्री जो संविधान सभा के सदस्य भी रहे हैं, आप जानते हैं जे नारायण व्यास भी रहे हैं, हीरालाल शास्त्री भी रहे हैं, सी एस वेंकटाचारी भी रहे हैं, यानी सारे के सारे ये तीन मुख्यमंत्री हैं जो संविधान सभा के सदस्य हैं। अब ये नया पैटर्न है, ये है न्यू पैटर्न थोड़ा सा, भाई प्रश्न नॉर्मल है, लेकिन अगर ऐसे प्रश्न आए तो कहां से आए, सीधी सीधी किताब में दिए हुए। अब संविधान सभा में सदस्य थे, थे सर, ये मुख्यमंत्री भी थे, थे। बस थोड़ा सा प्रश्न को सोचें कि एग्जामिनर किस लेवल तक प्रश्न सोच सकता है। इसके बाद में सेकंड लास्ट प्रश्न है, राजस्थान के वो मुख्यमंत्री जो संविधान सभा के सदस्य बता दिया। अब जो प्रश्न आपके सामने आ रहा है, केरल राज्य के मूल निवासी जो बीकानेर राज्य के प्रतिनिधि के रूप में संविधान सभा के सदस्य रहे थे, तो आप कहेंगे पन्निकर। आज के लिए इतना काफी है, बाकी मिलते हैं नए सेशन में। कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Okay, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।